अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैंने ये कुछ a line dress तैयार की है जिसकी डिज़ाइन मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये सारे a line dress मैंने आ, सिंपल प्लाजो के साथ रेडी किए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है पहला पीस और देखिए सारे ड्रेस के साथ मैंने इसी तरीके की सिंपल प्लाजो रेडी की है। अब मैं आपको इसकी kurti दिखा देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर इसकी neckdesign मैंने एंकर थ्रेड के साथ रेडी की है। गले को मैंने पेपर पेस्टिंग पर कट करके फिर बॉटम के कपड़े पर चिपकाया है और इसको एंकर थ्रेड से रेडी किया है। यहाँ पर मैंने गोलाई दी है और ये की होल शेप देकर यहाँ पर डोरी लूप लगाकर बटन अटैच किया है। और यहाँ पर स्लीव्स पर भी एक ही चौड़ी बॉटम के कपड़े की पट्टी कट करके यहाँ पर एंकर के धागे से डिज़ाइन की है। अब ये देखिए मैं आपको करीब से भी दिखा देती हूँ। तो ये आप इसकी neckdesign देख सकते हैं, कुछ इस तरह से रेडी हुआ है ये। और ये आप पूरी kurti का लुक देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये दूसरा पीस मैंने रेडी किया है जिसकी neckdesign मैंने lace के साथ तैयार की है। यहाँ पर गले पर मैंने इस तरह से राउंड में lace लगाई है और ये वी शेप में फिर अलग से lace कट करके लगाई है। और ये कपड़े को मैंने पेपर पेस्टिंग पर चिपका कर बाहर की तरफ पलटा कर इसकी किनारी पर भी lace लगाई है। अब स्लीव्स को मैंने सिंपल रखा है, सिर्फ इसकी किनारी पर यहाँ पर lace लगा दी है। और ये आप गले को करीब से देख सकते हैं। और इसके घेरे पर भी मैंने सिंपल तरीके से lace को अटैच कर दिया है और ये इस तरह से पूरी kurti रेडी हुई है। अब यहाँ पर मैं एक और पीस आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए यहाँ पर इसकी नेक लाइन मैंने वी शेप में थोड़ा सा हल्का सा यहाँ पर राउंड देकर रेडी की है और फिर बॉटम के कपड़े की पट्टी को इस तरह से लगाया है। और फिर यहाँ पर kurti में ग्रीन कलर के फ्लावर है तो यहाँ पर ग्रीन कलर की lace को मैंने इसके साथ अटैच किया है। स्लीव्स में भी मैंने यहाँ पर बॉटम के कपड़े की पट्टी देकर lace को अटैच किया है और घेरे में भी मैंने सेम तरीके से बॉटम के कपड़े की पट्टी लेकर lace को अटैच कर लिया है। अब मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ कि इसकी नेक लाइन किस तरह से रेडी हुई है। ये आप देख सकते हैं इसको करीब से। तो इस तरह से बॉटम के कपड़े और lace को अटैच करके मैंने पूरी kurti को रेडी किया है और ये इस तरह से पूरी kurti रेडी हुई है।
अब यहाँ पर मैं आपको एक और पीस दिखा रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पर इस kurti को मैंने lace की मदद से स्वीट हार्ट नेक रेडी किया है। तो यहाँ पर ये मैंने पहले पेपर पेस्टिंग पर गले को कट किया है और फिर बाद में इसको ऊपर की तरफ पलटा कर यहाँ पर देखें, ये मैंने lace अटैच कर ली है और फिर इसकी किनारी पर यहाँ पर lace लगा ली है। तो इस तरह से इस kurti की नेकलाइन को मैंने lace लगाकर रेडी किया है। अब यहाँ पर इसकी स्लीव्स और घेरे में मैंने पिछली kurti में जिस तरीके से lace को अटैच किया था उसी तरीके से सिंपल तरीके से यहाँ पर lace को अटैच कर दिया है और इस तरीके से ये पूरी kurti को मैंने रेडी किया है। ये आप करीब से इसकी neckdesign देख सकते हैं। इस kurti को मैंने सिर्फ lace लगाकर रेडी किया है। तो इस तरीके से ये सारी a-line kurti को मैंने डिज़ाइन किया है। अब यहाँ पर एक पीस मेरे पास लास्ट वाला है जो कि काफ्तान है, जिसकी डिज़ाइन मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। तो ये देखिए, काफ्तान का लुक पहनने के बाद ही आता है, लेकिन ये कस्टमर का पीस है तो मैं आपको इसको पहन कर नहीं दिखा सकती, लेकिन आप इसकी neckdesign देख सकते हैं। इसकी जो बॉटम का कपड़ा है उस पर पेपर पेस्टिंग पर गला मैंने चिपका कर इसको बाहर की तरफ पलटा लिया है और फिर काफ्तान के कपड़े की एक इंच की पट्टी यहाँ पर इस तरह से अटैच करके उसके अंदर मैंने lace अटैच की है और बीच में बॉटम के कपड़े की पिन टेक्स डिज़ाइन करके यहाँ पर कपड़े को मैंने बीच में अटैच कर दिया है और इस तरीके से इसकी neckdesign को मैंने तैयार किया है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।